नमस्कार दोस्तों, welcome to swingtrade. इस वीडियो में हम बात करेंगे happiest minds एक टेक्नोलॉजी कंपनी के बारे में। इस कंपनी का डिटेल analysis करेंगे और देखेंगे कि स्टॉक में क्या बटन बन चुका है, ये स्टॉक में अभी इस लेवल पे हमें बाय करना चाहिए या तो फिर हमारा पोर्टफोलियो में अगर है तो हमने लॉस में अगर है तो फिर हमें स्टॉक में आगे के लिए क्या करके चलना चाहिए, इस वीडियो में हम बात करेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सबको एक बार जरूर रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर पहली बार आपने इस चैनल पे विजिट किए हैं, चैनल को तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करके रख लीजिए ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल सकता है। चलिए स्टार्ट करते हैं video without wasting time. Friends, अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे happiest minds में तो यहाँ पे एक बहुत बड़ा करेक्शन हो चुका है और स्टॉक का प्राइस अभी कौन सा लेवल पे चल रहा है, 828 के पास में चल रहा है। अगर हम स्टॉक का ऑल टाइम हाई की बात करेंगे तो यहाँ पे स्टॉक में ये जो हाई देखने को मिला था, यहाँ पे 1580 के पास में स्टॉक का ऑल टाइम हाई देखने को मिला था, तो वहाँ से लेके स्टॉक में एक भारी करेक्शन देखने को मिल चुका है, जो कि यहाँ तक अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे देखिए बिल्कुल एक 47% का है ये स्टॉक में करेक्शन हो चुका है, ठीक है। तो इसी के साथ में अगर हम कंपनी का फंडामेंटल analysis करते हैं फ्रेंड्स, तो यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे कंपनी का जो मार्केट कैप है यहाँ पे 12,000 करोड़ का कंपनी का मार्केट कैप है। उसी के साथ में अगर स्टॉक का पी के बारे में बात करेंगे, स्टॉक का पी अभी भी 65 पे स्टॉक का पी चल रहा है। उसी के साथ में रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड के बारे में अगर हम बात करेंगे तो 31% का रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड है और डेट टू इक्विटी रेशियो यहाँ पे जो देखने को मिल रहा है 0.37 यहाँ पे डेट टू इक्विटी रेशियो देखने को मिल रहा है। उसी के साथ में अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे कंपनी में प्रमोटर प्लेज भी जीरो है, प्रमोटर होल्डिंग यहाँ पे 53% का प्रमोटर होल्डिंग देखने को मिल रहा है। तो इसी के साथ में कंपनी का आईपीओ अभी आया था जो कि सितंबर का यहाँ पे सितंबर में देखने को मिला था, जो कि 2020 को। तो यहाँ पे ज़्यादा दिन नहीं हुआ है आईपीओ जब से आया है, उसके बाद में यहाँ पे बहुत बड़ा एक रिटर्न भी देखने को मिला था। आईपीओ जब से लिस्टिंग हुआ उसके बाद में एक भारी तेजी देखने को मिला था स्टॉक में। इसी हिसाब से अगर हम कंपनी का मार्च का क्वार्टर में अगर हम सेल्स के बारे में बात करेंगे, कंपनी में जो सेल्स देखने को मिला था 287 करोड़ का सेल्स देखने को मिला था। उसी के साथ में अगर हम प्रॉफिट के बारे में बात करेंगे, नेट प्रॉफिट यहाँ पे 62 करोड़ का नेट प्रॉफिट भी देखने को मिला था। अगर हम लास्ट चार क्वार्टर का अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे डाटा लास्ट चार क्वार्टर में 186 करोड़ का यहाँ पे नेट प्रॉफिट देखने को मिला था। उसी के साथ में लास्ट चार क्वार्टर में कंपनी का यहाँ पे जो सेल्स देखने को मिला था 1034 करोड़ का सेल्स देखने को मिला था। उसी के साथ में अगर हम बैलेंस शीट जाके देखते हैं फ्रेंड्स, तो यहाँ पे रिजर्व कंपनी का बहुत बढ़िया तरीके से कंपनी का रिजर्व ग्रोइंग हो रखे हुए यहाँ पे 641 करोड़ का कंपनी का रिजर्व हो चुका है। उसी के साथ में अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे बोरोइंग के बारे में 250 करोड़ का कंपनी के ऊपर बोरोइंग भी देखने को मिल रहा है। उसी के साथ में अगर हम देखते हैं प्रमोटर होल्डिंग का डाटा देखते हैं तो प्रमोटर के पास में यहाँ पे 53% का हिस्सेदारी देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे उसी के साथ में एफआई के पास में 6.29 परसेंटेज का हिस्सेदारी है, उसी के साथ में डीआई के पास में 1.48 परसेंटेज का हिस्सेदारी है और उसके साथ में अगर हम यहाँ पे बात करेंगे पब्लिक के पास में 36 परसेंटेज का यहाँ पे स्टेक पब्लिक के पास में देखने को मिल रहा है। उसी के साथ में अगर हम आज के दिन में ट्रेडिंग सेशन देखेंगे, आज के दिन में स्टॉक में फ्लैट रिटर्न रहा है और यहाँ पे 34 परसेंटेज का डिलीवरी देखने को मिला है। Four lakh sixty three thousand quantity यहाँ पे ट्रेडिंग हुआ है और यहाँ पे जो डिलीवरी देखने को मिला है one lakh fifty nine thousand quantity यहाँ पे डिलीवरी देखने को मिला है। और इसका जो फिफ्टी टू वीक लो के बारे में बात करेंगे, seven eighty five fifty two week low के पास में ही अभी स्टॉक ट्रेडिंग हो रहा है। और दूसरी बात है, यहाँ पे एक target भी देखने को मिला है, यहाँ पे एक ब्रोकिंग हाउस ने यहाँ पे एक target भी दिया है, वो target के बारे में भी बात करेंगे। फ्रेंड्स देखिए, किसी भी स्टॉक को हमने ऐसे अगर कोई भी स्टॉक को हम एक उसका फंडामेंटल analysis अगर देख के कोई भी स्टॉक को बाय करते हैं, उसके बावजूद भी अगर स्टॉक में करेक्शन होता है वो हमारा हाथ में नहीं है। हम एक अच्छा से स्टॉक को सिलेक्शन करेंगे और एक सही सर्टन लेवल पे बाय करेंगे, उसके बावजूद भी अगर करेक्शन होता है तो स्टॉक को हम होल्ड कर सकते हैं। और दूसरी बात है, यहाँ पे जो स्टॉक में करेक्शन देखने को मिला है टोटली आप देख सकते हैं जाके एचसीएल स्टॉक को देख सकते हैं, तो एक स्मॉल कैप स्टॉक है, ठीक है। अगर आप देखेंगे एचसीएल एक लार्ज कैप स्टॉक है तो वहां पे भी तो भारी करेक्शन देखने को मिला है, इन्फोसिस में भी तो भारी करेक्शन देखने को मिला है, विप्रो में भी तो देखने को मिला है, पूरा सेक्टर में जब करेक्शन देखने को मिला है तो ये स्टॉक में एक जाहिर सी बात है करेक्शन हो सक होगा, ठीक है। ये चीज को हम बिल्कुल हमारा हाथ में नहीं है, ठीक है, लेकिन हमें यही करना है, पेशेंस के साथ में वो स्टॉक में होल्ड करना है और एवरेज कर सकते हैं, ठीक है। ये जो दोनों तीनों चीज है हमारे हाथ में, हम इसको कर सकते हैं। अगर हम बात करेंगे यहाँ पे, देखिए ऐसा सेम क्वेश्चन आ रहा था यहाँ पे गल्फ ऑयल के बारे में, तो इसका भी वीडियो पोस्ट किया हुआ है, आप जाके जरूर देख सकते हैं। और आपके पोर्टफोलियो में अगर कोई भी स्टॉक है तो उसका analysis जरूर जाके देख लीजिए और target तक जरूर आप होल्ड कीजिए। मार्केट में जैसे करेक्शन होता है ना, उस टाइम पे हमारा भरोसा स्टॉक के ऊपर टूट जाता है। भले हम बहुत बढ़िया स्टॉक अपना पोर्टफोलियो में लेके रखे हुए हैं, जैसे कि बजाज फिनसर्व हुआ, बजाज फाइनेंस हुआ, लेकिन फिर भी हमारा मन में कभी-कभी सवाल आता है कि स्टॉक क्यों नहीं चल रहा है, क्यों नहीं चल रहा है, ठीक है। ऐसा अगर मन में सवाल है तो आप जाके वीडियो जरूर देखिए, तो उसका analysis जरूर देख के अपने target प्राइस तक जरूर होल्ड कर सकते हैं। तो यहाँ पे अगर हम बात करेंगे यहाँ पे happiest minds के बारे में, फ्रेंड्स यहाँ पे एक शॉर्ट टर्म गेन का मुझे लगता है यहाँ पे एक बहुत बढ़िया सा target हमें मिल सकता है शॉर्ट टर्म में। अगर आपने स्टॉक में पोजीशन नहीं बनाए हैं तो आपके लिए एक बहुत बड़ा मौका है। स्टॉक में अगर हम आरएसआई के बारे में बात करेंगे, इसका आरएसआई अभी 39 पे चल रहा है, ठीक है। और दूसरी बात है, यहाँ पे एक बहुत बड़ा वॉल्यूम के साथ में यहाँ पे एंट्री मारा है, ठीक है। किसी ऑपरेटर ने यहाँ पे बहुत बड़ा वॉल्यूम के साथ में एंट्री मारा है, तो यहाँ पे फिर से एक्यूमुलेट होगा, ठीक है। जिस वॉल्यूम के हिसाब से यहाँ पे बाइंग किया हुआ है, फिर से स्टॉक का यहाँ पे जबरदस्त तेजी दिखा सकता है। इमीडिएटली ये target हमारा अचीव हो सकता है। अगर आपके पोर्टफोलियो में, अगर आप इसमें कंसिडर करना चाहते हैं, swingtrade करना चाहते हैं वन मंथ टू मंथ्स का, तो आपको मेरे हिसाब से स्टॉक को कंसिडर करना चाहिए और आपको जो target रहेगा वन थाउजेंड एटीन तक का target लेके चल सकते हैं। यहाँ से कितना परसेंटेज का तेजी देखने को मिल सकता है, यहाँ से सीधा सीधा ट्वेंटी थ्री परसेंटेज का तेजी देखने को मिल सकता है स्टॉक में, ठीक है। ये आपका पहला target रह सकता है। तो उसी के बाद में उसके बाद में अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसमें अगर आप पोजीशन बनाना चाहते हैं तो यहाँ पे नेक्स्ट जो target है तो आप यहाँ पे नेक्स्ट target यहाँ तक लेके चल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे बहुत बड़ा रेजिस्टेंस है। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे स्टॉक ने दो बार रेजिस्टेंस फेस किया हुआ है, यहाँ पे भी एक बार रेजिस्टेंस है और यहाँ पे भी एक बार रेजिस्टेंस देखने को मिला है। तो वो रेजिस्टेंस के लिए आप ये स्टॉक में अगर पोजीशन बनाएंगे तो हो सकता है आपको एक साल लगे, हो सकता है डेढ़ साल लग सकता है, लेकिन ये target जरूर अचीव हो सकता है। लेकिन वहाँ तक का अगर हम target की बात करेंगे तो यहाँ से लेके कितना परसेंटेज का गेन है, यहाँ से लेके सीधा सीधा आपको 89% का गेन देखने को मिल सकता है। फ्रेंड्स अगर 89% का गेन है, अगर हो सकता है इसमें एक साल क्या डेढ़ साल अगर दो साल भी लगे ना, मेरे हिसाब से कोई बुरा नहीं है, क्योंकि target जो है यहाँ पे 89% का target है, ठीक है। मैं तो हमेशा मेरा पोर्टफोलियो में हमेशा मैं 30% गेन की बात कर रहा हूँ। अगर 30% गेन का हिसाब से मैं मार्केट में किसी भी स्टॉक में इन्वेस्ट करते हैं, बहुत ज़बरदस्त तरीके से पैसा बनता है। मैं आपको बताना चाहूँगा कैसे 30% का एक्सपेक्टेशन हमारा क्या target अचीव करा सकता है। देखिए अभी हम ग्रो कैलकुलेटर में जाएंगे, 30% का एक्सपेक्टेशन को मीट करेंगे और देखेंगे कि 30% का अगर हम कंसिस्टेंसी के साथ में ट्रेड करते हैं, 30% में हमारा कितना वेल्थ बन सकता है। यहाँ पे देखिए मैंने 1 लाख कैपिटल लिया हूँ और उसी के साथ में मेरा जो एक्सपेक्टेशन है 30% है, उसी के साथ में अगर 10 साल में कंसिस्टेंसी के साथ में चलाता हूँ, यहाँ पे 30% का हिसाब से 10 साल कंसिस्टेंसी के साथ में चलाता हूँ तो 14 टाइम्स मेरा पोर्टफोलियो ग्रो हो सकता है, जो कि thirteen lakh seventy eight thirteen lakh seventy eight thousand हो सकता है। तो मतलब 14 टाइम्स कम यहाँ पे ग्रो हो रहा है, ठीक है। और ऐसे कंसिस्टेंसी के साथ में अगर हम 20 साल चलाते हैं ना, तो 20 साल में हमारा जबरदस्त तरीके से वेल्थ बन सकता है। देखिए 1 करोड़ 90 लाख बन सकता है। ये प्रैक्टिकली पॉसिबल होता है, लेकिन हमें पेशेंस के साथ में होल्ड करना है, ठीक है। पेशेंस, ये जो, ये जो बीच में ये जो दौर आता है ना, जहाँ पे मार्केट थोड़ा सा कंसोलिडेशन मोड में रहता है, तो उस टाइम पे हमें पेशेंस के साथ में होल्ड करना है। उस टाइम पे अगर आप बोलें कि नहीं 30% मेरा नहीं आया मैं क्या करूं, ऐसा करने से नहीं होगा, क्योंकि कभी-कभी मार्केट इसी हिसाब से चलता है। किसी बार आपको च-, 40% 50% की रिटर्न दे देगा और किसी साल आपको 10% 15% रिटर्न पे भी आपको खुश रहना ही पड़ेगा, ठीक है। और मार्केट ऐसा है, कोई यहाँ पे गारंटी रिटर्न नहीं है, तभी तो यहाँ पे stock market में रिस्क है वो चीज़ तो लिखा जाता है ना, तो market subject to market risk, तो यहाँ पे ये चीज़ तो होता ही है, ठीक है। लेकिन अगर आप चीज़ ठीक समझ के बढ़िया सा स्टॉक को होल्ड करेंगे तो पैसा कमाएंगे, कोई इसमें कोई डाउट नहीं है, ठीक है। मुझे लगता है यहाँ पे बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी है happiest minds में, तो ये स्टॉक में आप बिल्कुल अपना नजर रख सकते हैं, ये target के लिए आप लेके चल सकते हैं। लेकिन जहां पे हम बात कर रहे हैं एक target ब्रोकिंग हाउस का target, यहाँ पे एक ब्रोकिंग हाउस का target आया है, उनका क्या target है, के आर चौकसी की तरफ से यहाँ पे 1300 का यहाँ पे target दिया हुआ है। 1300 target की अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे बाइक का कॉल दिया हुआ है और ये कब का डेट है, अगर हम डेट देखेंगे तो यहाँ पे मई 16 को यहाँ पे डेट दिया हुआ था, जो कि अप्रोक्सीमेटली एक महीना पहले यहाँ पे डेट दिया हुआ था, ठीक है, एक डेढ़ महीना पहले का डेट है। तो यहाँ पे अगर आप इसी हिसाब से भी target लेके चलते हैं, 1300 का target अगर ब्रोकिंग हाउस के हिसाब से 1300 का target लेके चलते हैं तो यहाँ पे 1300 target कहाँ मीट होता है, परफेक्ट, इस लेवल तक, ठीक है। अगर 1300 target तक अगर आप लेके चलते हैं तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कितना परसेंटेज का गेन है। यहाँ पे 1300 target के लिए भी आप, अगर आप लेके चलेंगे तो भी आपको 57 परसेंटेज का गेन है फ्रेंड्स, ठीक है। लेकिन पर्सनली मैं इसमें जो पोजीशन बनाऊंगा तो मेरा ये जो target रहेगा तो यहाँ पे 1555 के target के लिए लेके चलूंगा। हो सकता है इसके लिए मुझे दो साल भी लग जाए, मेरे हिसाब से कोई बुरा नहीं है। दो साल में जब यहाँ पे 90 परसेंटेज का गेन मिल रहा है तो इसमें मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। लेकिन आप किसी भी स्टॉक में पोजीशन बना रहे हैं, आपका फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर सलाह ले लीजिए, तो उसी हिसाब से आपको किसी भी स्टॉक में पोजीशन बनाना है। मेरा कहने पे आपको सीखना है, समझना है और पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफिकेशन करके किसी भी स्टॉक में पोजीशन बनाना है। लेकिन किसी भी स्टॉक में आप पोजीशन बना रहे हैं, मैक्सिमम थ्री परसेंटेज से ज़्यादा किसी भी स्टॉक में पोजीशन मत बनाइए, क्योंकि ये stock market है, किसी भी कंपनी में कुछ भी हो सकता है। इंटरनली हमें पता नहीं कंपनी में क्या चल रहा है। हम कंपनी का फंडामेंटल एनालिसिस करके किसी भी स्टॉक में पोजीशन बनाते हैं, कंपनी का आरओसी देखते हैं और कंपनी का डेट टू इक्विटी रेशियो देखते हैं और कंपनी का कंसिस्टेंसी एक प्रॉफिट देखते हैं और सेल्स देखते हैं। ये सारे पैरामीटर देख के हम कंपनी में पोजीशन बनाते हैं, ठीक है। उसके बावजूद भी अगर कुछ इशू होता है तो वो हमारे हाथ में नहीं है फ्रेंड्स, ठीक है। तो इसी हिसाब से आपको ट्रेड करना है, सीखना है और करना है, ठीक है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है, वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिए। आपका एक लाइक मेरा मोटिवेशन बिल्ड करता है एक अच्छा सा वीडियो बनाने के लिए। वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ में भी शेयर कीजिए वीडियो को। और अगर stock market में न्यू ट्रेड कर रहे हैं तो ये चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर उसके साथ में मेरे साथ में मिलना चाहते हैं, मेरे साथ में कनेक्ट होना चाहते हैं, यहाँ पे व्हाट्सअप का नंबर दिया हुआ है, इस नंबर पे आप मुझे व्हाट्सअप मैसेज करके मेरे साथ में जरूर कनेक्ट हो सकते हैं। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नया एक वीडियो के साथ में।